आज जो Masjid Al Aqsa और बैतुल मुक़द्दस Israel का जो वहशियाना हमला, जिसमें नमाजियों पे राकेट दागे गए, बम दागे गए, फायरिंगें हुई, डंडे मारे गए और निहत्थे फ़लस्तीन के मुजाहिदीन जो मस्जिद में नमाज़ें पढ़ते थे उनको बहुत बुरी तरह से पीटा गया, मारा गया, लाशों के ढेर पड़े। आज मैं सलाम करता हूँ उन फ़लस्तीन के नौजवानों को, माओ बहनों को, जो माजूर हमारी बहनें मस्तूरात, जिनको Israel की फौजें मारपीट करके वो भाग नहीं सकती हैं, मगर जिन्होंने ऐसे नौजवान पैदा किए हैं जो राकेट के सामने, फायरिंग के सामने, गोलियों के सामने पत्थरों से मुकाबला कर रहे हैं। Masjid Al Aqsa, बैतुल मुक़द्दस हमारा क़िबला अव्वल, इसकी तरफ आंख उठा के कोई देखे तो हमें फर्ज बनता है कि उसकी आंख निकाल। तो आज बैतुल मुक़द्दस में Israel की फौजें अंदर घुसी, नमाजियों पे फायरिंग की, नमाजियों के ऊपर बम दागे, राकेट दागे गए, बहुत सारी शहर में बिल्डिंगें उड़ाई गई। आज वो फ़लस्तीन के नौजवान, बूढ़े, बच्चे, मस्तूरात किस तरह उनका सामना कर रहे हैं। मैं जानना चाहता हूं आज वो वेस्टर्न वेस्टर्न कंट्री कहाँ गए जो ये भाषण देते थे अमन का। आज वो मुल्क कहाँ गए, वो सरबराही कौम कहाँ गए जो भाषण अमन के देते थे। आज इन निहत्थे लोगों पे फ़लस्तीन के अंदर, फ़लस्तीन के घरों में जाके लोगों को मारा जाता है, बेदर्दी से औरतों की बेहुरमती की जाती है और तमाशाई दे के दुनिया तमाशा देख के बैठी हुई है। आज क्यों नहीं सलामती कौंसल का इजलास फौरी तौर पे बुलाया जा रहा है? खाली कागजी तौर पे मजम्मत करने से कुछ नहीं होगा। फौरी तौर पे इस्लामिक कंट्रीज को ऐवान बुलाना चाहिए, इकट्ठा होके मजलिस शुरा को बुलाना चाहिए, तमाम कंट्रीज़ के सरबराहों को बुलाना चाहिए, जो सेकुलर ताकतें हैं, सेकुलर मुल्क हैं, उनके समेत, और डट के मुकाबला जो है Israel को करना चाहिए। खाली कागजी मजम्मत से कुछ नहीं होता है। मेरी मोदबाना गुजारिश है खसूसी तौर पर अहले इस्लाम को, क्योंकि हमारा किबला अव्वल है बैतुल मुक़द्दस Masjid Al Aqsa, यह हमें बर्दाश्त नहीं होगा। हमारी आंखें ये सारा सीन देख के अश्कबार हैं। हमें जिंदा रहना गवारा नहीं है, क्योंकि अगर Masjid Al Aqsa के लिए ऐसा हो रहा है तो हमें उन लोगों को सबक सिखाया जाना चाहिए। मगर इसके लिए खसूसी तौर पर वो मुल्क जो जिन जो इस्लामी कंट्रीज हैं, सऊदी अरब खसूसी तौर पे और बाकी उसके साथ छप्पन इस्लामी मुल्क जो हैं, उनको इकट्ठा होके Israel का मुकाबला करना चाहिए, ताकि ये दहशत गर्दी Israel ख़त्म करे और यहाँ गजा की पट्टी में उन लोगों को जेलों में बंद करके, नौजवानों को जेलों में बंद करके, माओ और बहनों को जेलों में बंद करके साला साल रखा गया है। हम रमज़ान तो मनाते हैं, दुआएं तो करते हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारा साथ है और अल्लाह का फरमान है कि इंशाअल्लाह ताला हमारी फतह होगी और आखिर हमारी फतह होनी है। हमें भरोसा अल्लाह पे है और आज हम इश्कबार हैं कि जो ये हालत आज Israel कर रहा है, दुनिया को नहीं चाहिए, तमाम ममालिक को नहीं चाहिए कि वो गूंगे और बहरे बन के तमाशाई बन के देखें। आज हमारी आंखें अश्कबार हैं क्योंकि किबला अव्वल की बेहुरमती हो रही है। क्या हमें नज़र नहीं आ रहा है उन निहत्थे नौजवानों के ऊपर क्या हो रहा है, उन माओ और बहनों के ऊपर कैसे लाठी बरसाई जा रही, मस्जिद में जाकर बेहुरमती करके वहां पे क्या क्या सीन किया जाता है। इसलिए मेरी मोदबाना गुजारिश है अहले इस्लाम से और खसूसी तौर पे उन ममालिक से, वेस्टर्न कंट्रीज से, जो ये भाषण देते हैं अमन का, जो कहते हैं सलाह होनी चाहिए, आपसी प्रेम भाव होना चाहिए, आपसी हर मुल्क को जंग नहीं करनी चाहिए। मगर ये कौन सा दहशतगर्द मुल्क जो Israel है, जो दूसरे के घर में घुस के, दूसरे की सरजमीन में घुस के, दूसरे के घरों में घुस के माओ बहनों की बेहुरमती और ये पिटाई, ये फायरिंग, ये राकेट दागे। इसलिए मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ फ़लस्तीन के उन नौजवानों को, माओ को, बहनों को कि वो जज्बा जो है आखिर रंग लाएगा और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें कामयाबी देगा और फतह से कामयाब करेगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।